नमस्कार दोस्तों, PW सरकारी एग्जाम पे आपका स्वागत है। मैं हूं मोहम्मद आसिम और दोस्तों आज हम लोग इस वीडियो में उज्जैन के mahakaleshwar temple के बारे में डिस्कशन करेंगे और जो रिसेंटली अभी हमारे देश के प्रधानमंत्री साहब ने महाकालेश्वर कॉरिडोर का इनॉग्रेशन किया है उसके बारे में चर्चा करेंगे। तो चलिए शुरुआत करते हैं। सबसे पहले मैं आपको ये क्वेश्चन देता हूं और ये क्वेश्चन का आंसर मैं आपको वीडियो के एंड में दूंगा। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके एग्जाम पर्सपेक्टिव से। प्रीलिम्स के अंदर स्पेसिफिकली अगर बात करूं यूपीएससी के आईएएस के एग्जाम की बात करूं तो वहां पर आपको देखने को मिल सकता है, CDS जैसे एग्जामों के अंदर इस पर सवाल आ सकते हैं। In context to Mahakal temple and Ujjain consider the following statements. चलिए देखते हैं पहला statement. In Meghadutam Kalidas gives a description of this temple. Kalidas ने इस टेम्पल का डिस्क्रिप्शन मेघदूतम में दिया हुआ है, यानी इसके बारे में बात करता है इस किताब में। It is the only Jyotirlinga facing the west. ये इकलौती ज्योतिर्लिंग साइट है जो वेस्ट फेसिंग है। Astronomers and mathematicians such as Brahmagupta and Bhaskaracharya made Ujjain their home. इन लोगों ने, इस इन एस्ट्रोनॉमर्स ने और मैथमेटिशियंस ने उज्जैन को अपना घर बना लिया था। क्वेश्चन है which of the statements is और आर करेक्ट. इनमें से कौन कौन से स्टेटमेंट सही है गलत है, ठीक है ना। तो इसका आंसर मैं आपको वीडियो के एंड में दूंगा। पहले हम लोग डिस्कस कर लेते हैं इस पूरे जो यहां पर इनॉग्रेशन हुआ है उसके बारे में। ये आर्टिकल देखिए इंडियन एक्सप्रेस का है, what is Ujjain Mahakal corridor which is recently inaugurated by the prime minister Narendra Modi. तो आपको पता होगा कि उज्जैन में एक मंदिर है जिसको हम लोग mahakaleshwar temple कहते हैं। तो महाकालेश्वर कॉरिडोर का यहां पर अभी रिसेंटली इनॉग्रेशन किया गया है। अब ये जो किया गया है इनॉग्रेशन, ये एक्चुअली किस योजना के तहत किया गया है, इसको हम लोग बोलते हैं महाकाल महाराज मंदिर परिसर विस्तार योजना। अब नाम से ही पता चल रहा है कि what is the objective, यानी कि इस टेम्पल का जो परिसर है, कैंपस है, उसका विस्तार करना, उसको एक्सपैंड करना, ठीक है। तो ये टेम्पल, इसका एक्सपेंशन होगा, ब्यूटिफिकेशन होगा और जो बहुत ज्यादा भीड़ हो जाती है उसको डीकंजेशन किया जाएगा कि ज्यादा भीड़ एक जगह पर मौजूद ना हो, ठीक है। तो I hope आपको ये इतना बेसिक समझ में आ गया होगा कि ये mahakaleshwar temple के बारे में यहाँ कुछ इस तरह का किया गया है। ये आपको जिसकी तस्वीर देख सकते हैं। अब इस प्लान के तहत क्या किया जाएगा? इस प्लान के तहत अभी जो mahakaleshwar temple का जो एरिया है वो 2.82 हेक्टेयर है, इसको बढ़ा के 47 हेक्टेयर्स कर दिया जाएगा, ठीक है ना। और इसमें 17 हेक्टेयर्स का रुद्रसागर लेक जो है वो भी इस पे इंक्लूड होगा। This will include the 17 hectares of Rudrasagar lake, वो इसी 47 हेक्टेयर्स के अंदर आएगा। इस, इस तरह के जो अपलिफ्टमेंट हो जाएगा, एक्साइज ये अपलिफ्टमेंट कर दिया जाएगा, तो ये उम्मीद करी जा रही है कि जो अभी फुटफॉल होता है इस टेम्पल पे, mahakaleshwar temple में जो लोग आते हैं एनुअली, वो लगभग डेढ़ करोड़ के आसपास आते हैं। तो ये उम्मीद करी जा रही है कि ये पॉपुलेशन जस्ट डबल हो जाएगी और लगभग थ्री करोड़ के आसपास लोग यहाँ पर एनुअली इस टेम्पल में आएंगे। अब काशी विश्वनाथ टेम्पल और केदारनाथ श्राइन, उत्तराखंड की केदारनाथ श्राइन के बाद महाकाल जो कॉरिडोर है या mahakal temple, हम mahakal corridor की बात करेंगे, mahakal temple की बात करेंगे, ये थर्ड ज्योतिर्लिंग साइट है जिसका अपलिफ्टमेंट किया गया है, ठीक है। हाँ, लास्ट ईयर ही हमारे देश के प्रधानमंत्री साहब ने, प्रधानमंत्री मोदी साहब ने काशी विश्वनाथ कॉरिडोर का इनॉग्रेशन किया गया था। लेकिन मैं आपको बता दूं कि महाकाल जो कॉरिडोर है वो इस काशी विश्वनाथ कॉरिडोर से चार गुना ज्यादा बड़ा होगा। The Mahakal corridor is four times the size of the Kashi Vishwanath corridor, which PM had inaugurated last year. I hope आपको वेरी क्रिस्टल क्लियर हो रहा होगा। अब कुछ बातें हम लोग करेंगे तो हो गया करंट अफेयर्स। अब कुछ बातें करेंगे आपके एग्जाम पर्सपेक्टिव से, जो आपके कल्चर के पेपर में आ सकते हैं, आर्ट एंड कल्चर के अंदर पूछा जा सकता है। देखिए, पुराणों के हिसाब से अगर हम बात करें, पुराण के हिसाब से लॉर्ड शिव जो है, he actually he pierced the world as an endless pillar of light जिसको बोलते हैं, इसीलिए इसको ज्योतिर्लिंग कहते हैं। ज्योति का मतलब समझते हैं रेडियंस, ठीक है ना। तो ये कहा जाता है कि भगवान शिव जो है, he pierced the world as an endless pillar of light, right, और वहीं से नाम आता है ज्योतिर्लिंग, ठीक है। अब हमारे इंडिया में ट्वेल्व ज्योतिर्लिंग साइट्स हैं, ट्वेल्व ज्योतिर्लिंग्स हैं। कौन कौन सी हैं एक बार देखिए। ये तो महाकाल एक हो गई, उसके अलावा ये ग्यारह नाम और यहां लिखे हैं। सोमनाथ और नागेश्वर इन गुजरात, मालिकार्जुन इन आंध्र प्रदेश, ओमकारेश्वर इन मध्य प्रदेश, Kedarnath in Uttarakhand, Bhimashankar, Trimbakeshwar and Grishneshwar in Maharashtra, Vishwanath at Varanasi, Baidyanath in Jharkhand and Rameshwar in Tamil Nadu. These are the twelve Jyotirlinga sites which are in India, ठीक है। आगे देखते हैं, अब महाकाल टेम्पल की बात करें तो ये इकलौती ज्योतिर्लिंग साइट है जो कि साउथ फेसिंग है। ध्यान रखिएगा इस बात का, बाकी जितनी भी ज्योतिर्लिंग है वो आपकी सारी ईस्ट फेसिंग है। Very very important point, Mahakal is the only Jyotirlinga facing the south west while the rest others are facing the east. ऐसा क्यों? क्योंकि जो डायरेक्शन ऑफ डेथ है उसको साउथ माना गया है, it is believed to be the south. In fact मैं आपको बताऊं वाई पीपल वर्शिप महाकालेश्वर, क्योंकि it is basically to prevent the untimely death, ठीक है ना। To prevent an untimely death को रोकने के लिए ही यहां पर लोग जो है वो वर्शिप करते हैं, वर्शिप करते हैं महाकालेश्वर को, ठीक है। अब ऐसा कहानी है एक, ये कहा जाता है कि एक राजा हुआ करते थे जिनका नाम था Chandrasen, and he was a devotee of Lord Shiv, भगवान भगवान शिव के वो भक्त थे। तो भगवान शिव जो है वो अपने महाकाल रूप में प्रकट होते हैं, अपीयर करते हैं, और जो दुश्मन थे उन सबको खत्म कर देते हैं। और फिर उसके बाद भक्तों की बहुत ज्यादा रिक्वेस्ट के बाद, अपने डिवोटीज की रिक्वेस्ट के बाद भगवान शिव उज्जैन में रह जाते हैं, ठीक है। Upon the request of his devotees, Lord Shiv agreed to reside in the city and become its chief deity. So I hope आप समझ पा रहे होंगे उज्जैन का ये माइथोलॉजिकल बैकग्राउंड क्या है। क्लियर है? अब देखिए महाकाल टेम्पल जो है इसके बारे में आपको बहुत सारे एंशिएंट टेक्स्ट के अंदर भी देखने को मिलेगा। और अगर मैं आपको उदाहरण की बात करूं, जैसे मैं एक एग्जांपल दूं तो कालिदास की एक कालिदास का कालिदास द्वारा लिखी गई मेघदूतम में इसका वर्णन किया गया है। In early part of the Meghadutam composed in the fourth century, Kalidas gives a description of the Mahakal temple. अब क्या डिस्क्रिप्शन दिया है कि ये एक तरह से ये जो बना हुआ है स्टोन फाउंडेशन जो उसका है वो स्टोन का है, विद अ स्टोन फाउंडेशन, और जो सीलिंग है वो वुडन पिलर्स पे खड़ी हुई है। ये चीज़ का डिस्क्रिप्शन दिया गया है, उसमें कोई भी शिखर देखने को नहीं मिलेगा। Of course you know Gupta period या उसके ऑनवर्ड्स ही आपको शिखर या टेम्पल आर्किटेक्चर का एक अच्छा जो है फॉर्म देखने को मिलता है, है ना। जैसे आपको पता होगा इंडिया में एक northern style of temple architecture है, है ना, जिसको हम लोग नगारा स्टाइल ऑफ आर्किटेक्चर कहते हैं, और फिर एक सदर्न है जिसको हम लोग द्रविडियन स्कूल ऑफ आर्किटेक्चर कहते हैं, और फिर दोनों का एक मिक्स भी मिलता है विश्वेश्वरा स्टाइल ऑफ आर्किटेक्चर। मैंने उसके बारे में आपको प्रीवियसली, अगर आपने ये वाला वीडियो मेरा देखा होगा, राम मंदिर के गर्भगृह का पहला पत्थर रखा गया था, तो मैंने इस वाले वीडियो में बेसिकली आपको तीनों स्टाइल ऑफ आर्किटेक्चर्स के बारे में, टेम्पल आर्किटेक्चर के बारे में पढ़ाया था, और तीनों में डिफरेंस क्या थे मैंने वो आपको बताया था। अगर आपने नहीं देखा है तो आप इस वीडियो को जाके देख सकते हैं। चलिए, अब city of Ujjain was also one of the primary centres of learning for Hindu scriptures, जिसको हम लोग आज अवंतिका कहते हैं, और ये six and seven century BC में यहाँ पर ये बनी थी, ठीक है। एंड इनफैक्ट ब्रह्मगुप्त और भास्कराचार्य दे बेसिकली इन्होंने उज्जैन को अपना घर बना लिया था। एस्ट्रोनॉमर्स एंड द मैथमेटिशियंस जैसे कि ब्रह्मगुप्त एंड भास्कराचार्य, दे उज्जैन उज्जैन को उन्होंने अपना घर बना लिया था। क्लियर है? अब एक और यहां पर हम देखते हैं सूर्य सिद्धांत की बात करेंगे। ये भी एक अर्लीस्ट ऐसा टेक्स्ट है जो हमको मिलता है और इंडियन एस्ट्रोनॉमी पे इसमें काफी कुछ बोला गया है। एज पर सूर्य सिद्धांत, one of the earliest available text on Indian astronomy dating back to fourth century. इसमें ये कहा गया है कि जो उज्जैन है वो एक्चुअली ज्योग्राफिकली आप देखेंगे तो सिचुएटेड है जहां पर इंटरसेक्शन होता है, किसका इंटरसेक्शन होता है, जीरो मेरिडियन का, longitude and tropic of Cancer का, इसका इंटरसेक्शन है। तो इस सूर्य सिद्धांत में ये चीज बताई गई, ये भी ध्यान रखिएगा, कभी आपसे ये भी पूछ सकता है। In keeping with this theory, अगर आप इस थ्योरी से अगर आप मेल खा के आगे बढ़ेंगे तो मैनी ऐसे उज्जैन टेम्पल्स हैं जो कहीं ना कहीं टाइम और स्पेस से रिलेटेड हैं, और जो मेन शिव टेम्पल है वो डेडिकेट है mahakal को, और Mahakal you know lord of time, काल, ठीक है ना, तो वहां से ये आता है mahakal. क्लियर है? इन एटीन सेंचुरी हम यहाँ पर एक ऑब्जर्वेटरी भी बनाई गई जिसको हम लोग वेदशाला कहते हैं, महाराज जय सिंह टू के द्वारा बनाई गई थी, जिसको हम लोग वेदशाला कहते हैं, या फिर आप जिसको आज जंतर मंतर के नाम से जान रहे हो। थर्टीन ऐसे आर्किटेक्चरल उसमें इंस्ट्रूमेंट्स लगे हैं एस्ट्रोनॉमी को मेजर करने के लिए, ठीक है ना, to measure the astronomical phenomenas. Clear हो गया। अब मेडिवल पीरियड के टाइम पे ऐसा कहा जाता है कि भाई जो कुछ यहाँ पर इस्लामिक रूलर्स थे वो डोनेशंस देते थे ताकि यहाँ पर प्रेयर हो सके, लेकिन थर्टीन सेंचुरी में एक टर्क रूलर था, आपने ऑब्वियसली नाम सुना होगा, शमसुद्दीन इल्तुतमिश, वो रेड करता है और उज्जैन के उस रेड में वो इस स्ट्रक्चर को डिस्ट्रॉय कर देता है, ठीक है। जो आज आप फाइव स्टोरी जो स्ट्रक्चर देख रहे हैं इस टेम्पल का, इसको महाराजा जनरल रनोजी शिंदे ने इन 1730 उसको बनाया था, ठीक है, एंड इसको बनाया गया है in Bhumij Chalukya and Maratha style of architecture, ठीक है ना। तो ये भी आपके अलग अलग प्रकार हैं आर्किटेक्चर के, ठीक है ना। तो मतलब उन तीन का सब क्लासेस है उसी उसी के अंदर आपको मिलेंगे। अ सेंचुरी लेटर बाद में its marble walkways were restored by the Scindias. तो दिस इज ऑल आपको जो है आपको एग्जाम पर्सपेक्टिव से जो पूछा जा सकता है वो आपको पता होना चाहिए। Now in context to Mahakal temple in Ujjain, इस सवाल में वापस आते हैं हम लोग। In Meghdootam Kalidas gives a description of this temple, ये बिल्कुल सही है, ट्रू स्टेटमेंट है। अभी मैंने आपको बताया कि हाँ मेघदूतम में कालिदास इस टेम्पल के बारे में डिस्क्राइब करते हैं कि ये स्टोन फाउंडेशन पे बना हुआ है और जो छत है, सीलिंग है, वो वुडन पिलर्स पे है, right. It is only Jyotirlinga facing the west, नहीं ये फेसिंग दी वेस्ट नहीं था, अगर आप ध्यान से आप पढ़ा होगा तो वो फेसिंग साउथ था, ठीक है ना, फेसिंग साउथ था, इसलिए ये स्टेटमेंट क्या हो गया, ये हो गया फॉल्स। रेस्ट जो है वो ईस्ट फेसिंग है, ध्यान रखिएगा। एस्ट्रोनॉमर्स एंड मैथमेटिशियंस जो है, जैसे कि ब्रह्मगुप्त की बात करें, भास्कराचार्य, उन्होंने उज्जैन को अपना घर बनाया था, ये भी स्टेटमेंट यहाँ पर सही है, इट्स ऑल्सो ट्रू, यानी वन और थ्री सही स्टेटमेंट है, यानी सी जो है उसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो ये हमारा पूरा mahakal corridor के बारे में है जो रिसेंटली अभी हमारे देश के प्रधानमंत्री साहब ने इनॉग्रेट किया है। उम्मीद है आपको सब कुछ समझ में आ गया होगा। मिलते हैं अपने अगले वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।